नमस्कार, मैं संयुक्ता देशमुख और आप देख रहे हैं Hind Voice. आज हम बात करेंगे दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal के उस दांव की जिसने राजनीतिक हलकों में हड़कंप मचा दिया है। क्या ये अग्नि परीक्षा है या गुगली? आइए जानते हैं। सुप्रीम कोर्ट से जमानत पर रिहाई के बाद आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं से अपने पहले संबोधन में ही arvind kejriwal ने उन्हें झकझोर कर रख देने वाला ऐलान कर दिया था। केजरीवाल ने कहा था कि वह दो दिनों में मुख्यमंत्री का पद छोड़ देंगे और छोड़ भी दिया, और उसके बाद मुख्यमंत्री का पद भी तभी स्वीकार करेंगे जब जनता उनके ईमानदार होने पर अपने अनुमोदन की मोहर लगा देगी। सुप्रीम कोर्ट ने तो जमानत देकर उनके ईमानदारी पर कानूनी मोहर लगा दी है, लेकिन उन्हें लगता है कि इतना काफी नहीं है। अब वह जनता के सामने अग्नि परीक्षा देंगे और मुख्यमंत्री पद तभी स्वीकार करेंगे जब जनता उनके ईमानदार होने पर अपने वोट से मोहर लगाएगी और अपनी इस त्याग मुद्रा का दायरा बढ़ाकर इसे आम आदमी पार्टी की ही त्याग की मुद्रा बनाते हुए केजरीवाल ने अपने इस्तीफे के फैसले के ऐलान में एक पेच और डाल दिया। उन्होंने ऐलान किया कि उन्हीं की तरह व्यापक रूप से सरकार में नंबर दो माने जाने वाले उपमुख्यमंत्री तथा शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया भी इस अग्नि परीक्षा की चुनौती स्वीकार करेंगे और जनता के ईमानदार घोषित करने के बाद ही उपमुख्यमंत्री तथा शिक्षा मंत्री की जिम्मेदारी संभालेंगे। पुनः इसी प्रसंग को और आगे बढ़ाते हुए एक और पेच जोड़ते हुए केजरीवाल ने ये मांग भी पेश कर दी कि दिल्ली के विधानसभा चुनाव जो अगली फरवरी में होने हैं, आगे खिसकाकर नवंबर में होने वाले महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव के साथ करा दिए जाए ताकि केजरीवाल की अग्नि परीक्षा जल्दी हो जाए। और सबसे बड़ी बात, एक महिला को मुख्यमंत्री बनाकर उन्होंने सबको हैरत में डाल दिया। कहने की जरूरत नहीं है कि दिल्ली की मुख्य विपक्षी पार्टी भाजपा केजरीवाल की इस गुगली से हतप्रभ रह गई है। भाजपा के नेता जो अब तक जेल में रहने के आधार पर केजरीवाल का इस्तीफा मांगते आ रहे थे, अचानक उनके इस्तीफे का ऐलान करने से समझ नहीं पा रहे हैं कि इससे अपनी, इसे अपनी कामयाबी माने या अपनी परेशानी। ये कहने के सिवा कि केजरीवाल ने अब पहले ही इस्तीफा क्यों नहीं दिया, वे ज्यादा कुछ नहीं कर पा रहे हैं।
आखिरकार काफी कसरत के बाद उन्होंने ये नई मांग जरूर निकाली है कि केजरीवाल और सिसोदिया ही नहीं, पूरे मंत्रिमंडल को इस्तीफा देना चाहिए। बहरहाल मुख्य विपक्षी पार्टी की प्रतिक्रियाओं से समझना मुश्किल नहीं है कि वो समझ नहीं पा रहे हैं कि इस नई स्थिति से कैसे निपटा जाए। जाहिर है कि चुनाव जल्दी कराने की आम आदमी पार्टी की मांग ने भाजपा को और भी चक्कर में डाल दिया है। उसकी चुनाव जल्दी कराने की शायद ही कोई दिलचस्पी होगी, लेकिन चुनाव जल्दी कराए जाने का विरोध वह पार्टी कैसे कर सकती है जो इसके दावे करते नहीं थकती थी कि दिल्ली की जनता का केजरीवाल की पार्टी से विश्वास उठ चुका है। बहरहाल चुनाव जल्दी कराने के मुद्दे पर भाजपा अपने हितों की रक्षा के लिए चुनाव आयोग पर भरोसा कर सकती है, जो वैसे भी केजरीवाल के मन मुताबिक फैसले क्यों लेना चाहेगी। भाजपा के लिए इस मामले पर चुप लगाना ही काफी होगा। अग्नि परीक्षा के जरिए अपना सच साबित करने का केजरीवाल का फैसला एक राजनीतिक मास्टर स्ट्रोक साबित होता है या नहीं, इसका फैसला तो सबसे बढ़कर दिल्ली के चुनाव में ही होगा। लेकिन केजरीवाल की गुगली ने भाजपा के लिए उसके खिलाफ अपने प्रचार की बैटिंग में रन बनाना बहुत मुश्किल बना दिया है। दिल्ली शराब घोटाले के पूरे केस में कोई सच्चाई होने या नहीं होने से अलग इससे इनकार करना मुश्किल है कि इस केस में एक के बाद एक आम आदमी पार्टी के शीर्ष नेताओं की गिरफ्तारी तथा लंबे अरसे तक उन्हें जेल में बंद रखे जाने का आमतौर पर इस पार्टी की छवि पर और खास तौर पर उसकी भ्रष्टाचार विरोधी योद्धा की छवि पर कुछ ना कुछ असर जरूर पड़ा है। याद रहे कि यही छवि मध्यम वर्ग के बीच आप पार्टी के समर्थन को का मुख्य आधार है। इसके साथ 10 साल से अधिक के शासन से पैदा हुई लोगों की निराशाएं जुड़कर आप पार्टी के चेहरे पर बदहवासी की ना सही चिंता की रेखाएं लाती ही थी। केजरीवाल ने इस दाव से एक ही झटके में इसी गिरावट को थामने की कोशिश की है। केजरीवाल के इस्तीफे की गुगली के पीछे एक और भी कारण है। दिल्ली में जहां उपराज्यपाल के जरिए केंद्र सरकार ने निर्वाचित सरकार के हाथ पांव पहले ही बहुत ज्यादा बांध दिए हैं, केजरीवाल की जमानत पर रिहाई के साथ लगाई गई राज्य सचिवालय नहीं जाने से लेकर किसी फाइल पर दस्तखत नहीं करने तक की शर्तें व्यवहार में उनके लिए मुख्यमंत्री के रूप में काम करना ही बहुत कठिन बना देती थी। ऐसे में चुनाव से चंद महीने पहले लगातार उपराज्यपाल से खींचतान में फंसी सरकार चलाने में उलझे रहने के मुकाबले में केजरीवाल को यही ज्यादा फायदे का सौदा लगा होगा कि मुख्यमंत्री के पद पर अपने किसी ऐसे उत्तराधिकारी को बैठा दिया जाए जिसके काम करने पर उतने बंधन नहीं होंगे और इसलिए चुनाव से पहले दिल्ली वासियों के लिए हित के कुछ काम हो रहे होंगे और खुद वह स्वतंत्रता के साथ जनता के बीच जाकर भाजपा के विरुद्ध अभियान चलाने की स्थिति में होंगे। फिर भी केजरीवाल के लिए ये गुगली फेंकना भी कोई आसान नहीं था। सबसे बड़ी बात यह है कि आम आदमी पार्टी जिस तरह की चंद नेताओं पर ही केंद्रित पार्टी है, जिसके केंद्र में केजरीवाल है और जिसका वैचारिक आधार ज्यादा मजबूत नहीं है, संघ भाजपा के बहुसंख्यकवादी सांप्रदायिक अभियान के सामने खास तौर पर वैध है। इस सबको देखते हुए चाहे अस्थायी रूप से ही हो, मुख्यमंत्री पद के लिए arvind kejriwal के उत्तराधिकारी का चुनाव आसान नहीं है। भाजपा जिस तरह से साम दाम दंड भेद सभी हथियार लेकर आप पार्टी तथा उसकी सरकार को कमजोर करने के लिए मौके की ताक में तैयार बैठी है, उसके सामने तो ये और भी कठिन हो जाता है। बेशक केजरीवाल की गुगली का जहां तक अगले महीने के शुरू में हरियाणा में होने वाले जा रहे चुनाव पर असर पड़ेगा, भाजपा को इसका परोक्ष लाभ भी मिल सकता है। याद रहे कि आप कांग्रेस के नेतृत्व में इंडिया गठबंधन के रूप में चुनाव लड़ने की संभावनाओं को पीठ दिखाकर अब राज्य की सभी सीटों पर चुनाव लड़ रही है। बहरहाल arvind kejriwal के अब खुद जोरदार तरीके से चुनाव प्रचार में जुटने का रास्ता खुल जाने के बावजूद हरियाणा के चुनाव में आप पार्टी के बड़ा खिलाड़ी बनकर उभरने तो दूर कोई खास असर डालने में समर्थ होने की भी संभावनाएं कम है। बहरहाल दिल्ली में जरूर आम आदमी पार्टी इस गुगली से भाजपा के खिलाफ और शेष विपक्ष के खिलाफ भी अपने प्रचार को ज्यादा धारदार बनाने में, अपने जनाधार के झिझने को रोकने में कामयाब हो सकती है। लेकिन ये तभी हो जब केजरीवाल को सचमुच अपने मन मुताबिक खड़ाऊ मुख्यमंत्री मिल गई हो। तो क्या केजरीवाल की गुगली सफल होगी? क्या ये अग्नि परीक्षा है या गुगली? हमें आपके विचार जानना है। कमेंट बॉक्स में आपके विचार जरूर लिखें। आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलते हैं किसी नए विषय के साथ। तब तक देखते रहिए Hind Voice. हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।